तो आसान कोशन ता ही कहता है वायर आप रेजिस्टेंस फोर ओम इस स्टेज्ट टॉइट इस ओरिजिनल लेंग अब देखो एक वायर है हम लोग में पास यह प्यारे बच्चों इसकी इस वायर की जो लेंथ है कुछ एल है और जो नया वायर बनाए गया इसकी रेजिस्टेंस फोर ओम थी रेजिस्टेंस आर ती यह रेजिस्टेंस चेंज हो जाएगा रेजिस्टेंस पेडिमेंट करता है रेजिस्टेंस आर ते नियू आयर ट्वाइस नी यह ट्वाइस किया है ।डवल किया है यहां पर प्यारे बच्छों यह डबल कर दिया है तो यह डबल कर दिया त्यटध यह 2L और 2L तो इसका एक loan भीी है अगर direct formula है यह कि R days की value N square R होती है N square R तो double किये हो तो 2 square और resistance actual में 4 है तो 4 that is 16 ohm इसका final solution है 16 ohm यह है नहीं समझ में आगे इस relation को याद कर लो N times किसी wire के length को N times बढ़ा देते हैं प्यारे बच्चों N times तो N square और actual से multiply कर दें तो resistance आ जाता अगर ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो भाई पहले equation लेकर इसका resistance कितना हो जाएगा Rho L upon A that is equal to 4 ohm equation number first और अगर इसका resistance लिखोगे तो इसका resistance R dash Rho chain नहीं होगा L dash area cross section A dash L dash आपको पता है पहले से 2 times L A dash आपको निकालना पड़ेगा area cross section इसका volume इसका volume इकोल होता है वही 1 kg का था 2 kg का तोड़े हो जाएगा इसका mass इसका mass इकोल होगा तो volume B1 बराबर B2 तो पहले वाले की area cross section length L और दूसरे वाले की L dash और area cross section A dash इसकी length 2 L होगे area cross section A dash तो A dash की value आजएगी A by 2 तो अगर A by 2 में यहां रखोंगा तो row 2 times L और A by 2 2 उपर गया that is 4, 4 times row L A और row L A क्या है? row L A actual, actual resistance of जिसकी value पूरे की value 4 है तो 4 multiplied by 4 that is 16, finally उम्हारा solution आगे तो यह दोनो method यह जो है smart तरीका था यह smart method यह direct कर देगा अगर result यहाद है और बागी यह थोड़ा लेंदी है चलो